Hello everyone, welcome back to Mumma Bacha Talks. आज इस वीडियो में हम nursery का Hindi Syllabus देखेंगे कि किस तरह से आप बच्चों की hindi की प्रैक्टिस करवा सकते हैं। देखिए, जब आप वर्कशीट के थ्रू बच्चे की प्रैक्टिस करवाते हैं तो बच्चे इससे राइटिंग तो सीखते ही है, आइडेंटिफिकेशन भी सीखते हैं और वो एग्ज़ाम के लिए भी प्रिपेयर होते हैं। फर्स्ट क्वेश्चन है, अक्षर से अक्षर मिलाओ। यहाँ पे एक साइड पे कुछ अक्षर लिखे हैं और दूसरे साइड पे भी सेम अक्षर लिखे हुए हैं। बच्चों से बोलना है कि तुम्हें सेम सेम अक्षर को मैच करना है। जैसे फर्स्ट अ से अ को मैच करना है, आ से आ को मैच किया, ई से ई को मैच किया। इससे ना बच्चों को ना आइडेंटिफिकेशन बढ़ता है, बच्चे पिक्चर्स को और अक्षर को रिकॉग्नाइज करते हैं। तो ये वाली एक्टिविटी बच्चों से करवानी चाहिए क्योंकि एग्ज़ाम में भी nursery के बच्चों से इस टाइप के ही क्वेश्चन पूछे जाते हैं। नाउ सेकंड क्वेश्चन is, चित्र देखकर सही अक्षर पर गोला लगाओ। यहाँ पे कुछ पिक्चर्स बनी हुई है और बच्चे से आ, सही अक्षर पे गोला लगवाना है। जैसे कि ये चम्मच का है तो च चम्मच का कहाँ है, तो ये च है, तो इसके ऊपर बच्चा गोला कर देगा। नेक्स्ट है, ये किसका पिक्चर पिक्चर है, तो ये ओखली का चित्र है, तो बच्चा ओ पे गोला करेगा। नाउ ये, अब ये क्या है, तो ये ढक्कन का चित्र है, तो ढक्कन कहाँ है, ये ढक्कन है, तो ढ ढक्कन पे गोला। अब ये किसका चित्र है, ये है छ छतरी का। देखिए बच्चे छ थ ध इनमें बहुत कंफ्यूज होते हैं, स्पेशली छ और ध में तो होते ही है। तो आप बच्चों से बहुत प्रैक्टिस करवाइए ताकि वो इनको आसानी से रिकॉग्नाइज कर सके। अब नेक्स्ट क्वेश्चन है, सही मिलान कीजिए। अब यहाँ पे एक साइड पे अक्षर लिखे हैं, एक साइड पे पिक्चर्स है। आपको बच्चे से बोलना है कि इनका पहला जो अक्षर है मिलान करना है। जैसे कि अ, अ से क्या होता है, अ अनार का, तो अनार के पिक्चर से अ अक्षर को मैच करना है। औ औरत का, तो औ और यहाँ पे औरत को मैच कर दीजिए। आ, आ से क्या होता है, आ आम का, तो आ से हम आम को मैच करेंगे। ए, ए से क्या होता है, एड़ी, तो ए एड़ी का। अब उ, उ से क्या होगा, उ उल्लू का, तो हम उ अक्षर को उ की पिक्चर के साथ में मैच कर देंगे। अब अंग, अंग से क्या होता है, अंग अंगूर का, तो हम अंग अंगूर को मैच करेंगे। ए, ए से क्या होता है, ए ऐनक का, तो ए अक्षर से ऐनक को मैच किया। ऊ ऊन का, ऊ को ऊन से मैच कर दिया।
अब नेक्स्ट है ई। ई से क्या होता है? ई इमली का। तो ई अक्षर को हमने इमली की पिक्चर के साथ में मैच किया, ई इमली का। आगे बढ़ने से पहले मैं आपसे रिक्वेस्ट करना चाहूँगी कि प्लीज़ मेरे वीडियो को लाइक कीजिए और चैनल पे पहली बार आ रहे तो चैनल को सब्सक्राइब भी कीजिए। अब नेक्स्ट क्वेश्चन है, समान वर्ण पे गोला बनाओ। इस साइड पे कुछ अक्षर लिखे हैं और इस साइड पे बहुत सारे मिलते जुलते अक्षर लिखे हैं। तो आपको बच्चे को बोलना है कि जो समान अक्षर है, जैसे कि इस साइड पे अ है तो जो उनको इस रो में जितने भी अ दिखे उसके ऊपर गोला लगाना है। अब उ, तो यहाँ पे बच्चा अगेन इस रो में देखेगा उ, फिर ये तो अ है, इस उ पे, उ पे, इन पे सर्कल करेगा। अब ई, अब अगेन इस लाइन में बच्चा ई को देखेगा तो यहाँ पे ई है। अब ए, तो अगेन वो इस रो में देखेगा कहाँ कहाँ पे ए है, वहाँ पे बच्चों को गोला लगाना है। अब नेक्स्ट क्वेश्चन है, आ से आ अक्षर पे गोला बनाओ। यहाँ पे एक सर्कल है, इसमें बहुत सारे अक्षर लिखे हैं। बच्चे को जहाँ जहाँ आ आम का दिखेगा बच्चे को उसके ऊपर सर्कल करना है। तो यहाँ पे बच्चा देखेगा, यहाँ पे उसको इस रो में आ मिला तो इसके ऊपर गोला किया। अब नेक्स्ट रो में बच्चा सर्च करेगा, इस रो में उसको यहाँ पे आ मिला है तो इसके ऊपर गोला करना है। इस तरह से बच्चे जो मिलते जुलते अक्षर होते हैं उनमें भी डिफरेंस देख पाते हैं कि किस तरह से वहाँ पे मात्रा का डिफरेंस है, तो बच्चा आइडेंटिफाई कर पाता। आप डिफरेंट डिफरेंट अक्षर के साथ में बच्चे की प्रैक्टिस करवाइए। नाउ नेक्स्ट क्वेश्चन इज, चित्र देखकर अक्षर लिखो। यहाँ पे चित्र देखना है और बच्चे को उसका पहला अक्षर लिखना है। जैसे कि ये किसका पिक्चर है? अनार का है, तो अ। अब ये किसका चित्र है? आम का है, तो यहाँ पे क्या लिखेगा बच्चा? आ। ये इमली का है तो क्या आएगा? ई। ये क्या है? ऊन का, तो यहाँ पे बच्चा लिखेगा ऊ। अब ये चित्र किसका है? एड़ी का, तो यहाँ पे क्या लिखना है? ए। नाउ ये पिक्चर अंगूर का है, तो यहाँ पे क्या लिखेगा बच्चा? अंग। नेक्स्ट क्वेश्चन इस खाली स्थान भरो। अगर बच्चे अक्षर लिख पा रहे हैं, उनको वर्णमाला लिखनी आती है, तो फिर आप बच्चे से स्वर की प्रैक्टिस करवाइए। इसमें जैसे खाली स्थान है तो यहाँ पे आएगा अ अनार का, आम का, यहाँ पे आएगा ई इमली का, ई का उल्लू का, यहाँ पे उ ऊन का, ए एड़ी का, ए ऐनक का। अब नेक्स्ट क्वेश्चन है, खाली स्थान भरो। वापस से यहाँ पे खाली स्थान है, अ के बाद आ आम का, ई इमली का, ई ईक का, उ उल्लू का, उ ऊन का, ए एड़ी का, ए ऐनक का, ओ ओखली का, औ औरत का, अंग अंगूर का एंड अह। देखिए बच्चों से जितनी ज़्यादा हो सके फिल इन द ब्लैंक्स और मैचिंग एक्टिविटी करवाइए। अगर बच्चों को वर्णमाला आती है तो पहले उनको स्वर की प्रैक्टिस करवाइए। इस वीडियो में हमने स्वर की प्रैक्टिस करी, स्वर की वर्कशीट देखी। नेक्स्ट वीडियो में हम व्यंजन की वर्कशीट देखेंगे। अगर आपको ये वीडियो थोड़ा भी हेल्पफुल लगा है तो प्लीज़ मेरे वीडियो को लाइक कीजिए। चैनल पे पहली बार आए तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और पास में बने हुए बेल आइकन के बटन को भी हिट कीजिए ताकि आपको सबसे पहले नोटिफिकेशन मिल सके।